कोनिचिवा मिनासान, नमस्कार। आज की हमारी जापानी भाषा एक परिचय की इस क्लास में आप सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। हम लोग अपने पिछले लेक्चर्स में क्रिया के बारे में कर रहे थे, दोषी के बारे में कर रहे थे, तो उसी को हम लोग आज आगे बढ़ाएंगे। आज आपको दो नए दोषी हम बताएंगे और उनका कैसे प्रयोग किया जाता है जापानी भाषा में, उसके बारे में हम लोग सीखेंगे। तो देखिए, ये आज थोड़ा अलग है। जैसा कि हमारे यहाँ होता है भारत में, हम लोग बड़े लोगों से बात करने में, बच्चों से बात करने में, अपने से सीनियर लोगों से बात करने में, आपस में दोस्तों से बात करने में अलग-अलग तरीके से क्रिया का प्रयोग करते हैं। या यूँ कहिए कि हम पोलाइट तरीके से बात करते हैं, फॉर्मल तरीके से बात करते हैं या इनफॉर्मल तरीके से बात करते हैं। बच्चों से बहुत अलग प्रकार से बात करी जाती है। अपने फैमिली मेम्बर्स हैं, हमारे घर के लोग हैं, उनसे हम लोग फ्री होकर के बात करते हैं, लेकिन अगर अनजान व्यक्ति है तो हम थोड़ा सा फॉर्मल हो जाते हैं। उसी प्रकार से जापान में भी किस तरीके से किससे बात करनी चाहिए, क्या दोषी लगाना चाहिए, क्या आपका सेंटेंस कंस्ट्रक्शन होना चाहिए, उस पर बहुत ध्यान रखा जाता है। और इसी के साथ आता है एक कॉन्सेप्ट जो कि जापान में बहुत ही ज़्यादा उसको फॉलो किया जाता है, वो है उची और सोतो का कॉन्सेप्ट। तो उची और सोतो का कॉन्सेप्ट तो हम आपको बाद में बताएंगे। फ़िलहाल केवल इतना हम लोग समझ सकते हैं कि हम अपने फैमिली मेम्बर्स से कैसे बात कर सकते हैं, अपने दोस्तों से कैसे बात कर सकते हैं, अपने बराबर के लोगों से कैसे बात कर सकते हैं और अपने से बड़ों से कैसे बात करी जाती है, फॉर्मल सिचुएशन में कैसे बात करी जाती है। तो आज दो वर्ब्स हैं जिनको हम लोग सबसे पहले लेंगे, वो हैं आगेरू और मोराऊ। तो इनका कैसे प्रयोग किया जाता है और फिर फॉर्मल सिचुएशन में इनको कैसे प्रयोग किया जाता है, वो हम लोग आगे करेंगे। तो आज हम लोग करेंगे Imouto ni kamera o agemashita, यानी कि इमोतो को कैमरा दिया। तो ये एक दोषी है और इसी के साथ एक और दोषी है मोराऊ। ये दो दोषी हम लोग आज करेंगे। तो जैसा कि हम लोग हर बार करते हैं, आइए सबसे पहले हम लोग एक डायलॉग सुनते हैं। दो लोगों के बीच का डायलॉग है, उसको सुनिए और देखिए आपको कितना समझ में आता है।
マリコ、誕生日おめでとう。
お兄さん、ありがとう。
お母さんに何をもらいましたか？
お母さんに洋服をもらいました。
よかったね。
太郎はマリコに何を agemashitaか？
カメラを買いました。
お兄さん、ありがとう。嬉しいです。तो अभी आपने डायलॉग सुना और उसको एक बार हम आपके सामने पढ़ते हैं और फिर आपको एक्सप्लेन करेंगे। ओनी-सान मारिको और ओकासान का छोटा सा ये काइवा है। मारिको तांजोबी ओमेदेतो, ओनी-सान अरिगातो। तो आपने अभी तक किया है ओमेदेतो गोजाइमास, लेकिन क्योंकि ये ओनी-सान हैं, घर के लोग हैं, आपस में बात कर रहे हैं, तो गोजाइमास कहने की कोई आवश्यकता नहीं है। और वैसे ही अरिगातो गोजाइमास, पूरा ये जो उनकी छोटी बहन है वो अरिगातो गोजाइमास नहीं कहती हैं, इनफॉर्मल है कॉन्वर्सेशन, इसलिए गोजाइमास छोड़ भी दिया गया है। ओकासान नी नानी ओ मोराइमाशिता का? ओनीसान पूछ रहे हैं कि ओकासान से आपने क्या पाया। मारिको कहती हैं ओकासान नी योफुकु ओ मोराइमाशिता। ओकासान से मैंने योफुकु यानी कि कपड़े पाए। योकात्ता देसु ने यानी कि बहुत अच्छा है ना, ये तो बहुत अच्छी बात है। तब तक ओकासान पूछती हैं तारो वा मारिको नी नानी ओ agemashita का? तारो-सान जो हैं वो मारिको को क्या देंगे? तो वो कहते हैं ओकासान वाताशी वा kamera ओ काइमाशिता, या वो कह सकते हैं kamera ओ आगे मास। काइमाशिता मैंने ख़रीद लिया है और मैं दूंगा, या वो ये भी कह सकते हैं ओकासान वाताशी वा kamera ओ आगे मास। मारिको बहुत खुश होती हैं और कहती हैं ओनीसान अरिगातो, फिर से वो अरिगातो कहती हैं और उरेशी देस मैं बहुत खुश हूँ। तो इसमें यहाँ पे मोराइमास और आगेमास दो क्रिया हैं, दो दोषी हैं, उनको आज हम लोग पढ़ेंगे। ये जापानी में है, इसकी प्रैक्टिस करिए लिख करके, हीरागाना कताकाना सबकी प्रैक्टिस करिए जिससे पढ़ने में आपको आसानी होगी। आगेरू के माने है देना और मोराऊ जो है उसका अर्थ है पाना या प्राप्त करना, कोई भी वस्तु को पाना। तो ये सबसे ज़्यादा यहाँ पे ज़रूरी है ध्यान रखना कि ये जो दोनों क्रिया हैं ये कब प्रयोग की जाती हैं। ये इस पर निर्भर करता है कि कौन व्यक्ति किसको क्या वस्तु दे रहा है, क्या चीज़ दे रहा है, इस पर बहुत निर्भर करता है कौन सा दोषी है वो प्रयोग किया जाएगा।
कोई भी एक्स सज्जन है, उन्होंने किसी को कुछ दिया, ए ने कुछ भी दिया, आगे मास। तो देखिए जैसा कि आपको एरो दिख रहा है, देने का है दिया, और ए ने ही पाया यानी मुराई मास। तो उसमें देखिए एरो कैसा है, एरो इधर आ रहा है। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा ध्यान में रखने वाली है कि ए ने ही दिया है और ए ने ही पाया है। तो अब बताइए कि आपका सब्जेक्ट क्या है, आपका टॉपिक क्या है? आपका टॉपिक है ए। आप किसके बारे में बात करना चाह रहे हैं? आप ये जो ए व्यक्ति हैं उनके बारे में आप बात करना चाह रहे हैं कि उन्होंने कुछ दिया और उन्होंने ही कुछ पाया। यहाँ पर हम केवल ए की बात कर रहे हैं, किससे पाया, क्या पाया, ये हम लोग बिल्कुल भी इसके बारे में नहीं सोच रहे हैं। केवल ए के बारे में, हमारे सब्जेक्ट के बारे में हम ध्यान रख रहे हैं कि ए ने कुछ दिया किसी को और ए ने कुछ पाया। ये बहुत ध्यान में रखने वाली बात है आगे मास और मोराई मास में कि हमारा सब्जेक्ट जो है वो ए है, यानी कि जो दे रहा है वो हमारा सब्जेक्ट है। देखिए, वाताशिवा पेन ओ आगे माश्ता, मैंने पेन दिया, और वाताशिवा पेन ओ मुराई माश्ता, मैंने पेन पाया। तो यहाँ पर मैंने दिया और यहाँ मैंने पाया, और दोनों में सब्जेक्ट कौन है? सब्जेक्ट है ए, आगेरू और मुराऊ में। अब देखिए इसमें होता ये है, आगेरू मैं और हम, हम क्या करेंगे? हम देंगे। देखिए देना, डायरेक्टली हम दे सकते हैं किसी को, अपने सामने वाले को, या हम दूर जो खड़ा है उसको दे सकते हैं, या वो उसको दे सकता है, या उन्हें दे सकता है। First person, second person direct दे सकता है, और तनाका सान जो कि थर्ड पर्सन है उनको भी हम दे सकते हैं। फिर मोराऊ में क्या है? मैंने पाया, हमने पाया और उसने पाया। किससे पाया? उनसे पाया या डायरेक्ट तुमसे पाया। तो ये बहुत ध्यान में रखने वाली बात है। आगेरू मैं डायरेक्ट किसी को दे सकता हूँ, यहाँ मैं हूँ, मैं डायरेक्ट अपने फैमिली मेम्बर्स को दे सकता हूँ। ये वाताशी हैं, क्योंकि ये मेरे क्लोज़ हैं इसलिए मैं उन्हें आगे मास कर सकता हूँ। फिर और भी कोई जैसे तनाका सान है या आगे के लोग हैं, मैं उनको भी दे सकता हूँ आगेरू और मुराऊ में। अब इसमें पार्टिकल कौन सा लगता है देखिए, ए ने बी को दिया। देखिए, ए वा बी नी, तो ये पार्टिकल का अर्थ क्या है इस पार्टिकल का? वो है को। ए ने बी को कुछ भी सामान जो है वो दिया आगे मास। ये देखिए, अब ए ने बी से कुछ पाया, क्योंकि हम ए की ही बात कर रहे हैं, हम और किसी की बात नहीं कर रहे हैं। ये हमारा सब्जेक्ट है। तो ए ने कुछ दिया, ए ने बी को कुछ दिया और ए ने बी से कुछ पाया। तो यहाँ पर भी हम ए की ही बात कर रहे हैं, ये ध्यान में रखने वाली बात है। देखिए, ए वा बी नी मोराउ मोराई माश्ता। एरो कहाँ है? इस तरफ एरो है। तो ये यहाँ से इन्होंने दिया और यहाँ से कोई भी है यहाँ पर, उससे इन्होंने ये पाया, से बी से पाया। यहाँ पर भी पार्टिकल नी है और यहाँ पर भी पार्टिकल नी है। ये ध्यान में रखने वाली बात है कि दोनों कंस्ट्रक्शन में पार्टिकल नी ही है और सब्जेक्ट हमारा ए है। अब इसको आप याद कैसे करेंगे? इसका एक और बहुत आसान तरीका है जो आपने पहले किया भी हुआ है। वाताशिवा तोमोदाची नी पेनो agemashita, ये तो देखिए बिल्कुल ठीक है, मैंने तोमोदाची को पेन दिया, ये बिल्कुल सही है, आगे माश्ता। अब वाताशिवा तोमोदाची नी पेन ओ मोराई माश्ता, मोराई मास से तुरंत जो है मीनिंग बदल गया कि मैंने पाया। लेकिन इसको आप आसान तरीके से कैसे याद कर सकते हैं? ये शब्द आपने किया है कारा, यानी कि फ्रॉम, यानी कि से। तो वाताशिवा तोमोदाची कारा पेन ओ मोराई माश्ता। तो जब तक आपको नी का प्रयोग आराम से आसानी से याद नहीं होता है तब तक आप ये पार्टिकल यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं और वो आपके जहन में बिल्कुल अच्छे से बैठ जाएगा कि मोराई मास के साथ कौन सा पार्टिकल प्रयोग करना है और उसका अर्थ क्या है। तो अब करा के साथ एक बार ज़रा आप प्रयोग करके बताइए। वाताशिवा तोमोदाची खरा एम्पित्सु ओ मोराइमाशिता। वाताशिवा तोमोदाची खरा चॉकलेटो ओ मोराइमाशिता। तो अब आपको आसान लग रहा होगा कि वाताशिवा तोमोदाची नी पेन ओ agemashita और वाताशिवा तोमोदाची खरा पेन ओ मोराइमाशिता। लेकिन धीरे धीरे आपको नी पर ही आना पड़ेगा। देखिए, वाताशिवा पेन एन पीत्सु होन जिशो ओ मोराई माश्ता या आगे माश्ता। अब यहाँ पे वाताशिवा बी कारा, यही चीज़ आप यहाँ लिख सकते हैं पूरा, ओ और ये मोराई, मोराऊ और आगे रू। आप ये वाताशिवा बी खरा एम्पित्सु पेन ओ मोराई माश्ता और वाताशिवा बी नी एम्पित्सु पेन ओ आगे मास। इस तरीके से आप अपने दोस्त के साथ इसका अभ्यास कर सकते हैं। करा के साथ थोड़ा आसान हो जाता है शुरू में, तो इसको करा के साथ प्रयोग करिए और फिर उसके बाद नी करिएगा। अब देखिए आपके लिए अभ्यास है, ये गिटार बजा रहे हैं तो खनाई नी गिता ओ मोराई माश्ता। खनाई यानी कि ओक्सान यानी कि आपकी अपनी पत्नी, किसी और की पत्नी को कनाई मत कहिएगा, अपनी पत्नी के लिए ही कनाई शब्द का प्रयोग किया जाता है। फिर कुरमा है यहाँ पे देखिए, तो ओनी-सान नी कुरमा ओ मोरात्ता, आपने प्लेन फॉर्म किया है, जिशो के किया है, तो मोराई माश्ता की जगह मोरात्ता का भी प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन इनफॉर्मल में। अपने से बड़ों से, टीचर्स से मोरात्ता ज़्यादातर नहीं किया जाता है प्रयोग, मोराई माश्ता होगा तब। ये देखिए क्या कर रहे हैं, ये दस हज़ार येन दे रहे हैं किसी को, तो ओनीसान नी ओकाने ओ मोराई माश्ता, तो ये ओनीसान है, इनके छोटे भाई हैं, फिर मोराई माश्ता। जापानी में एक और चीज़ बहुत इंटरेस्टिंग है कि आप कॉन्वर्सेशन से ये जान जाते हैं कि किसके बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पर सब जगह वाताशिवा नहीं लिखा गया है। वाताशिवा ओनीसान नी ओकाने ओ मोराई माश्ता, तो वाताशिवा कौन है? वाताशिवा यहाँ पर ये सज्जन हैं और ये ओनीसान है। अब देखिए इन्होंने किसी को प्रेजेंट दिया है तो तोमोदाची नी प्रेजेंट ओ मोराई माश्ता, तो कौन बोल रहा है बताइए ज़रा, ये बोल रहे हैं या ये बोल रहे हैं? बिल्कुल सही। अब यहाँ पे वाताशी ये बन गए हैं, तो वाताशिवा तोमोदाची नी प्रेजेंटो ओ मोराई माश्ता। देखिए एरो कहाँ पॉइंट कर रहा है, तो मोराई माश्ता। अगर आगे माश्ता होता तो क्या होता बताइए? वाताशिवा तोमोदाची नी प्रेजेंटो ओ, यहाँ पे होता आगे माश्ता। तो ये ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर इन्होंने एक प्रेजेंट इनको मिला है तो मुस्कोनी ओमियागे ओ मोरात्ता। मुस्को यानी कि बेटा। अब वाताशी कौन है यहाँ पे? फिर से यहाँ पे वाताशी ये ओकासान बन गई हैं और कह रही हैं कि बेटे से मैंने ये पाया। अब देखिए वही चीज़ है, ए व बी नी नाउन ओ आगेरू या दिया, ए ने बी को कुछ दिया। अब ए ने बी से कुछ पाया, ये भी आपने किया है। अब यहाँ पर आप मीरा की जगह आपने बहुत सारा वोकैबुलरी करी है, ओतोसान, सेंसेई, इमोतो, बुचो, तो इनसे आप चॉकलेट की जगह जिशो, तोकेई, ओसाके कुछ भी जो है वो पा सकते हैं या दे सकते हैं। ये आपके अभ्यास के लिए है, ये अभ्यास करिए। वाताशी वा ओतोसान नी जिशो ओ agemashita. 私はお父さんから辞書をもらいました。私は妹に時計をあげました。私は妹から時計をもらいました。दोनों तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कौन सा दोषी आपको प्रयोग करना है ये बहुत ध्यान की बात है, इसलिए आप ये अभ्यास करिए। यहाँ पे आप ही के लिए अभ्यास है ये। अपने मित्र से पूछिए, जवाब पाइए, वो आपसे पूछें और आप जवाब दीजिए। अब देखिए यहाँ पर राव-सान ओतोसान नो तांजोबी नी नानी ओ agemashita का? आपने ओतोसान के अपने पिताजी की तांजोबी पे जन्मदिन पर उनको क्या दिया? वाताशिवा तोके ओ agemashita. तो यहाँ पर वाताशिवा जो है वो ब्रैकेट में भी जा सकता है, आवश्यकता नहीं है कुछ भी वाताशी लगाने की, क्योंकि कॉन्वर्सेशन से पता है कि कौन बात कर रहा है। आप ये यहाँ पे मुराई माश्ता भी कर सकते हैं। तो रावसान ओतोसानो थानजोबिनी नानी ओ मोराई माश्ता का, यानी कि आपने क्या पाया, तो वो कह सकते हैं तोकेई ओ मोराई माश्ता, मुझे तोकेई मिली, मुझे घड़ी मिली। अब देखिए ओतोसान की जगह इसी प्रकार से आप एक नया वाक्य बना सकते हैं, एक नया कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं। इमोतो या कोदोमो को बदल करके वहाँ पे ओतोसान की जगह आप ये दो शब्द लगा सकते हैं। और तांजोबी की जगह आप केक्कोन किनेम्बी यानी कि मैरिज एनिवर्सरी, सोत्सुग्योशिकी यानी कि ग्रेजुएशन सेरेमनी, ग्रेजुएशन पर आपको क्या मिला या आपने क्या दिया।
और तमाम सारे आपके पास और शब्द हैं, जैसे शोसेत्सु, दोरेस यानी कि ड्रेस कोई, शोसेत्सु है नॉवल, नेकटाई हो सकता है, ओमोचा हो सकता है, खिलौना हो सकता है। आप अपने मित्र के साथ इसका अभ्यास करिए और देखिए कि आप मुराई मास और आगे मास का सही प्रयोग कर पाते हैं या नहीं। अभी यहाँ पर ओमियागे शब्द बहुत आया है, तो ओमियागे क्या है? बहुत सारी यहाँ कांजी लिखी है और कुछ हिरागाना में लिखा है, तो ओमियागे है क्या? देखिए, ओमियागे एक बहुत अलग कॉन्सेप्ट है। जापानी में ओमियागे और प्रेजेंट दो बहुत अलग-अलग चीज़ें हैं, बिल्कुल बिल्कुल ही अलग है। ओमियागे का कॉन्सेप्ट ये है कि जब आप कहीं जाते हैं तो उस जगह जो चीज़ बनती है, जो वहाँ की चीज़ है, वो ओमियागे कहलाती है। सुवेनियर नहीं है वो, क्योंकि वो चीज़ तो आप अपने लिए लेते हैं, आप याद रखना चाहते हैं उस जगह का, कोई याद आप अपने साथ वहाँ की अपने घर में रखना चाहते हैं, लेकिन ओमियागे जो है वो आप वहाँ की उस मट्टी की बनी हुई चीज़, उस जगह की बनी हुई चीज़ अपने दोस्तों के लिए लेकर के जाते हैं कि मैं वहाँ गया था, मैंने आपको याद किया और मैं आपके लिए ये छोटा सा एक ओमियागे यानी तोहफ़ा लाया हूँ। तो ओमियागे ये है। अब ओमियागे की अगर आप कांजी देखेंगे तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। देखिए कैसे कांजी आती है। यहाँ पे आपने ये कांजी तो करी है, ये हर कोई पहचान जाएगा, अब काफ़ी बार हम लोग ये कर चुके हैं। ये दो यानी कि मट्टी की कांजी है, सुची की कांजी है, दो योबी में भी आपने किया है ये। तो ये मट्टी और ये है उमारेरू की कांजी यानी कि पैदा होने की कांजी। तो वहाँ की मट्टी से जो चीज़ पैदा की गई हो वो ओमियागे कहलाती है। और वो चीज़ जब आप कहीं जाते हैं, वहाँ जा कर के उस जगह की स्पेशली कोई मशहूर चीज़ हो, बनी हुई चीज़ हो, जो लोकल चीज़ हो वहाँ की, वो आप अपने दोस्तों के लिए लेकर के जाते हैं, वो ओमियागे होता है। प्रेजेंट बहुत अलग चीज़ है, जबकि ट्रांसलेशन उसका प्रेजेंट में ही आएगा, गिफ्ट में आएगा, लेकिन ओमियागे का जो फीलिंग है वो बहुत पर्सनल है और बहुत अच्छी फीलिंग देती है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये दोयोबी का दो है, ये उमारेरू का है कांजी, और मिला करके बनता है ओमी यागे। तो ये एक छोटा सा जापान के बारे में है कि ओमियागे क्या है और ओमियागे जो कल्चर है वो क्या है, ये आप इसके बारे में पढ़ भी सकते हैं, नेट पे भी बहुत मौजूद है। और यहाँ पे आपने देखा कि कैसे कांजी से शब्द बनता है और कैसे उसको उन्होंने कल्चर से, संस्कृति से जोड़ दिया है। अभी तक आपने काई किया है, देखिए एक बार पहले वो किया है कि कौन से फ्लोर पर हमारा क्लासरूम है, हमारी मीटिंग रूम है। आज काई जो है उसका दूसरा यूसेज आपको बता रहे हैं। देखिए छोटा सा कॉन्वर्सेशन है। तनाका सान वा माइनिची नांकाई गोहान ओ ताबेमासु का? सांकाई ताबेमासु। सान माने तीन और काई माने बार, इतनी बार, इतनी टाइम्स जैसे अंग्रेजी में कहेंगे। तो सांकाई ताबेमासु। वाताशी वा निकाई ताबेमासु। मीरा सान कहती मैं तो दो बार खाती हूँ। तो अब यही जो काइवा है ये आप अपने दोस्त के साथ कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं। माइनिची नांकाई गोहान की जगह आप हा ओ मीगाकिमासु का, यानी कि कितनी बार आप अपने दांत जो हैं ब्रश करते हैं। तो तनाका सान वा माइनिची नांकाई हा ओ मिगाकिमासु का, और इसका प्लेन फॉर्म है मी गा कु, मिगाकिमासु का। तो उन्होंने बताया कुछ भी कह सकते हैं, सांकाई, निकाई, योंकाई। मैं जितनी बार खाना खाता हूँ उतनी बार करता हूँ, तो योंकाई मिगाकिमास या निकाई मिगाकिमास। दूसरा है कोचा। तो हम लोग चाय तो बहुत पीते हैं, बहुत बार पीते हैं। तो मीरा सान पूछती तनाका सान वा माइनिची, हर रोज़ नांकाई कितने बार कोचा ओ नोमीमास का। तो क्योंकि कोचा है इसलिए वर्ब बदल जाएगा, दोषी बदल जाएगा। तो निकाई, सांकाई, योंकाई, गोकाई कुछ भी कह सकती। काई माने नंबर ऑफ टाइम्स, कितनी बार। आप दूसरा ये भी कर सकती हैं, तनाका सान वा माइनिची नांकाई ओकासान नी देनवा ओशिमासु का, फिर से सांकाई शिमास, आप ये कह सकते हैं। इस प्रकार से काई का प्रयोग किया जा सकता है। अब पिछली बार आपने किया माइनिची, आप इसको किनोम में भी कर सकती हैं चेंज, टाइम एक्सप्रेशन बदल जाएगा, उसके साथ वर्ब भी बदल जाएगा, पास्ट टेंस में हो जाएगा। तो तनाका सान वा किनो नांकाई गोहान ओ ताबे माशिता का, क्योंकि किनो है, ये ध्यान रखिएगा, पास्ट टेंस है, भूत में आ गया सब, भूतकाल में आ गया तो वर्ब भी बदलेगा। तनाका सान वा किनो नांकाई गोहान ओ ताबेमाशिता का सांकाई ताबेमाशिता, वाताशी वा निकाई ताबेमाशिता।
अब यही चीज़ आप किनो के साथ, हा के साथ भी कर सकती हैं, मिगाकी माश्ता हो जाएगा, सारा कुछ पास्ट में चला जाएगा और आप वर्ब का मास और माश्ता फॉर्म टाइम एक्सप्रेशन के साथ अच्छे से यूज़ कर सकती हैं। माइनिची की जगह इसको बदल करके पास्ट में ले जा सकते हैं शब्द को और सब कुछ बदल जाएगा। तो तनाका सान वा किनो शॉपिंग ओ शिमाशिता का? हाई शिमाशिता। अब किनो की जगह आप सेंगेत्सु, सेंशु भी इस्तेमाल कर सकते हैं टाइम एक्सप्रेशंस, ये भी आपने किए हुए हैं। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, तनाका सान वा सेंशु नांकाई शॉपिंग ओशिमाशिता का, कितनी बार आपने पिछले हफ्ते शॉपिंग करी है। या तनाका सान वा सेंगेत्सु नांकाई एगा ओमिमाशिता का, कितनी बार आपने पिछले महीने पिक्चर देखी है। तो जो भी नंबर आप बोलना चाहें यहाँ से वो आप बोल करके और इसका अभ्यास कर सकते हैं अपने मित्र के साथ। आपका रिवीजन भी हो रहा है और आप कॉन्वर्सेशन जो है वो आपका बड़ा भी होता जा रहा है। अब आप बताइए हमें, ये कोचा है तो अगर हम लोग पिछली अपनी स्लाइड का कॉन्वर्सेशन करें तो क्या होना चाहिए यहाँ पे, बताइए हमको। देखिए, मारिको सान वा माइनिची नांकाई कोचा ओ नोमिमासु का? मारिको सान वा किनो नांकाई कोचा ओ नोमिमाशिता का? देखिए, नांकाई कोचा ओ नोमिमाशिता का, किनो की जगह ओतोतोई भी हो सकता है। ओतोतोई नांकाई कोचा ओ नोमिमाशिता का। हाँ, पूछने में थोड़ा अजीब लगता है ये, तो कोई और एग्जाम्पल लिया जा सकता है, लेकिन ये केवल प्रैक्टिस के लिए है आपके लिए। तो ये ज़ोर ज़ोर से प्रैक्टिस करिए अपने मित्र के साथ, अलग अलग टाइम एक्सप्रेशंस दीजिए, अलग अलग जो आपने वोकेबलरी याद करी है उसका प्रयोग करिए। अब बताइए, ये लोग शॉपिंग करके आ रहे हैं और मारिको सान वा इचिनेन नी नांकाई देपातो ए इकिमासु का। तो अभी तक आपने टाइम एक्सप्रेशन किया है किनो, ओतोतोई, सेंगेत्सु, सेंशु, माइनिची। अब यहाँ पर इचिनेन है। इचिनेन एक स्पेसिफिक, एक डिसाइडेड टाइम पीरियड है, तो इसलिए उसके आगे क्या लगेगा पार्टिकल? पार्टिकल नी। जैसे आपने हाचिजी नी, या आपने लगाया हत्सकानी, टाइम के बाद आपने लगाया। तो इसी प्रकार से आप डिसाइडेड जो है टाइम पीरियड उसके आगे पार्टिकल नी लगाएँगे। मारिको सान वा इचिनेन नी नांकाई देपातो ए इकिमास का कितनी बार आप एक साल में डिपार्टमेंट स्टोर जाती हैं? तो अब बताइए, कितनी बार आप लोग जाते हैं? सांकाई इकिमास या गोकाई इकिमास, जो चाहें आप बोल सकते हैं। आप इचिनेन की जगह इक्कागेत्सु नी, इश्युकान नी। अब नी इसलिए लगेगा क्योंकि ये सारा डिसाइडेड टाइम है। इक्कागेत्सु मतलब तीस दिन का पीरियड है, इश्युकान मतलब सात दिन का पीरियड है, तो इसलिए पार्टिकल नी का ज़रूर प्रयोग किया जाएगा। और आप एक नया कॉन्वर्सेशन बना सकती हैं और उसको अपने मित्र के साथ आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब देखिए, ये शावर ले रहे हैं तो शावर आबिमास। अब आप लोग बनाइए इसका क्या वाक्य बनेगा। तो तारोकुन वा माइनिची नांकाई शावर ओ आबिमास का सांकाई आबिमास, या तारोकुन वा माइनिची नांकाई देनवा ओशिमास का, जैसा आपने पहले भी किया है, तो आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। इसको देख के आपको क्या लग रहा है? एक ग्रीटिंग है या एक्सप्रेशन है, क्या है ये? यहाँ पे दो जने हैं, अचानक भिड़ गए, परेशान हो गए बिल्कुल, क्या कहेंगे ये? क्या कहना चाहिए? बिल्कुल सही, सुमीमासेन कहना चाहिए या गोमेनसाई कहना चाहिए। तो जो यहाँ पे लोग हैं, ये लोग सॉरी सुमीमासेन गोमेनसाई कहते हैं और फिर उसके बाद उनको बैग उठा करके देते हैं और दोमो सुमीमासेन, यहाँ पे दोमो सुमीमासेन एक नया एक्सप्रेशन है। दोमो आपने thank you के लिए यूज़ किया है, लेकिन दोमो के बहुत सारे अर्थ हैं, उनमें से एक अर्थ ये भी है कि I am sorry, please excuse me, ये भी अर्थ है। और ज़्यादातर यहाँ पर जापान में पुरुष जो हैं वो दोमो का प्रयोग करते हैं। दोमो सुमीमासेन, दोमो का thank you का मतलब बिल्कुल नहीं है, I am sorry का अर्थ है। और ये कहती हैं अरिगातो गोजाइमास किस लिए कहती हैं? भिड़ने के लिए नहीं कहती हैं, अपना बैग जो इनको मिला है वापस उन्होंने उठा के दिया है, इसके लिए वो अरिगातो गोजाइमास कहती हैं। तो दो सुमीमासेन नया एक्सप्रेशन है, इसको याद कर लीजिए। गोमेनासाई पोलाइट साउंड करता है, तो इसका आप लोग प्रयोग करें, याद करें इसे।
अब जैसा कि हम लोग काफ़ी बार से करते चले आ रहे हैं बीच बीच में आपको कोतोवाज़ा भी बताते हैं जापान में क्या लोकोक्तियाँ हैं, क्या वहाँ पर मुहावरों का प्रयोग किया जाता है। तो उसमें आज है देखिए सेनरीनो मिचिमो इप्पो करा। करा की जगह कभी कभी योरी भी प्रयोग किया जाता है। तो सेनरीनो मिचिमो इप्पो योरी भी होता है। तस्वीर आपके सामने है, कछुआ सामने है। क्या आप सोचते हैं ये क्या होगा, इसका अर्थ क्या होगा? अर्थ हमने दिया नहीं है, क्या अर्थ होगा बताइए। इसका अर्थ ये है कि कोई भी कार्य करना हो, कुछ भी करना हो, कितना भी बड़ा कार्य हो, कोई भी कार्य हो, उसको शुरू करने के लिए हमें ताकत तो जुटानी पड़ेगी, हमको पहला जो कदम है वो लेना पड़ेगा, स्टार्ट करना पड़ेगा कहीं ना कहीं, शुरुआत हमको कहीं ना कहीं ज़रूर करनी पड़ेगी, चाहे जितना भी कठिन हो। तो धैर्य के साथ, हिम्मत के साथ, बिना हिम्मत हारे, बिना घबराए, बिना हताश हुए, निराश हुए आगे बढ़ते रहना है। इस कोतोवाज़ा का यही अर्थ है। सेनरीनो मिची, यानी कि इतनी लंबी ये जो मिची है, ये जो सड़क है इतनी लंबी, जो भी कार्य है कितना भी कठिन चाहे वो क्यों ना हो, उस पे हमें पहला कदम, देखिए ये कछुए साहब जो हैं वो अपना पहला इन्होंने पैर बढ़ाया है आगे चलने के लिए। कछुआ कितनी धीरे धीरे चलता है, तो कितना भी कठिन हो कार्य, दूर मंजिल हो चाहे कितनी भी, लेकिन हमें बढ़ते रहना है और हिम्मत से कार्य करना है। तो जापानी को आप चाहे जितना भी कठिन समझिए, चाहे जितनी भी कठिन हो, कांजी हमें याद नहीं होती है, लेकिन फिर भी हम याद करने का प्रयास करेंगे। मंजिल बहुत दूर है, लेकिन फिर भी हम लोग प्रयास करेंगे और मंजिल तक ज़रूर पहुंचेंगे। और हमने शुरू भी कर दिया है, काफ़ी कुछ हम लोग कर भी चुके हैं। तो आगे हिम्मत के साथ ऐसे ही करते रहेंगे तो मंजिल भी पास आ जाएगी और अच्छा भी लगने लगेगा। तो ये जो कोतोवाज़ा है ये बहुत ही हिम्मत देता है। सेनरीनो मिचिमो इप्पो योरी, सेन माने हज़ार और री माने जो जापानीज़ में डिस्टेंस को मेजर करते हैं उसके लिए प्रयोग में आता है। तो सेनरीनो मिची सड़क मो, वो भी चाहे हज़ार कोस की सड़क हो, लेकिन पहला कदम तो हमें कहीं ना कहीं रखना ही है। तो आज का जो लेसन है हम लोग उसको यहीं ख़त्म करते हैं इस कोतोवाज़ा के साथ कि हम लोग हिम्मत के साथ आगे बढ़ते रहेंगे और जापानी इसी प्रकार से सीखते रहेंगे। तो ये यहाँ पे देखिए लिखा है माता आईमाशो, तो लेट्स मीट अगेन, माता aimashou। तब तक के लिए खूब जापानी पढ़िए, अच्छे से प्रैक्टिस करिए हीरागाना कथाकाना की और कांजी की, जो जितनी भी कांजी करी हैं, जो भी कांजी करी हैं हम लोगों ने अभी तक, उसको लिख करके प्रॉपर स्ट्रोक ऑर्डर के साथ उसको याद करिए, आगे आपको ही आसानी होगी। और फिर हम लोग अगली बार दोबारा जल्दी ही मिलेंगे। नमस्कार।